ये क्या खा लिया तुमने? तुमको इस टाइम पे ये सारी चीज़ें नहीं खानी है, अपने मन से कोई भी दवाइयाँ प्लीज़ मत लिया करो। हाँ तुमने चाइनीज़ की डिमांड कर दी, तुम ऐसा सोच भी कैसे सकती हो? चाइनीज़ फूड अभी अच्छा नहीं होता है, उसे नहीं खाना चाहिए, प्लीज़ अवॉइड करो। और हाँ, तुम रेगुलर पानी तो पी रही हो ना, पानी की अच्छी क्वांटिटी होनी चाहिए। ओफो, पानी तो कम से कम पियो, फल तो खाओ रेगुलरली। ठीक है ठीक है बाबा, मैं प्यार से समझाती हूँ। प्यार से, मार से, दुलार से, सब तरह से समझाते हैं लोग। जब एक महिला गर्भवती होती है कि आपको क्या खाना चाहिए और आपको क्या नहीं खाना चाहिए। लेकिन कभी सोचा है कि ये सारी जो चीज़ें हैं सिर्फ ह्यूमंस के लिए हैं? कभी ये नहीं सोचा कि कुछ ऐसे भी जीव होते हैं जो कि pregnancy के दौर से गुजरते हैं, क्या उनमें वही फीलिंग नहीं होती है? उनको भी तो कोई फूड क्रेविंग होती होगी, कुछ इच्छा करती होगी कुछ खाने की या कुछ, सबकी अपनी अपनी फीलिंग्स होती हैं। और शायद यही सोचा होगा ना उस हथनी ने जो कि गर्भवती थी, उसे भी तो पाइनएप्पल खाने का मन किया होगा और इत्तेफाक से लोगों ने उसे दिया भी, लेकिन दिया तो किस हालात में दिया, देखा आपने? उसमें इतने सारे पटाखे भर कर दिए कि जिससे कि उसके खाते ही उसके मुंह में एक आग सी लग जाए, एक जलन सी पैदा हो जाए, विस्फोट हो जाए उसके मुंह में। उसे कैसा फील हुआ होगा कि उसे जो चीज़ खाने की इच्छा कर रही थी, लेकिन क्या हुआ, उसके मुंह पे इतना आग, इतनी जलन, अब वो करे तो करे क्या। छटपटाती हुई सी गई पूरे तालाब में कि कैसे अपने मुंह के जलन को वो कम करे। लेकिन देखो हुआ क्या, उसे पता था कि इसके बाद उसकी लाइफ नहीं है। वो अपने बच्चे से कह रही होगी कि मैं तुम्हारा चेहरा नहीं देख पाई बच्चे। कितना अफसोस लगता होगा कि हम हम लोग इस तरह की Inhumanity जैसी चीज़ें कर रहे हैं। हर तरह की सलाहें दी जाती हैं, दुनिया भर की सलाहें। आप कोई भी वेबसाइट देख लो, हमारे जैसे चैनल्स देख लीजिए जो कि pregnancy और pregnancy related issues उठाती हैं, जिससे कि pregnancy में महिलाओं को बहुत हेल्प मिले, बहुत अच्छा फील करें, उनको किसी तरह का नुकसान नहीं हो, उनकी डिलीवरी अच्छे से हो जाए। लेकिन उनका क्या, जो जानवर हैं वो कुछ बोल नहीं पाते हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि उनके अंदर फीलिंग्स नहीं है। क्या हम लोग सही रास्ते पे जा रहे हैं? क्या ह्यूमैनिटी इस तरह से गिरनी चाहिए? ह्यूमन होने का मतलब होता है कि जब आप इस दुनिया में आए हैं तो आपको अपनी रियलिटी पता होनी चाहिए कि आप किसी मकसद से यहाँ पर आए हैं। लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं? एक हाथी, एक हथनी की जो मौत होती है वो उनके लिए खिलवाड़ थी कि चलो देखते हैं, एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं कि चलो क्या होता है। ये एक्सपेरिमेंट का थोड़ा सा मज़ा उसकी और उसके बच्चे की जान ले ली। वो मैंने कल एक फ़ोटोग्राफ देखा था, Facebook पे आया हुआ था, लिटरली उसका जो भ्रूण था वो एक मतलब एक हाथ के बराबर, एक बित्ते के हाथ के बराबर वो छोटा सा शेप लिया हुआ था, वो हाथी का क्यूट सा बेबी।
कुछ समय के बाद वो बच्चा इस दुनिया में आता, हंसता खेलता अपने परिवार के साथ रहता, लेकिन नहीं, लोगों ने ऐसा नहीं होने दिया। क्या ये गलत नहीं है? कहीं ना कहीं गलत है। अपने अंदर के मन को झांक के देखिए कि हम जो भी चीज़ें कर रहे हैं, क्या हम लोग सही चीज़ें कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। एटलीस्ट अगर आप किसी का भला नहीं कर सकते हैं तो नुकसान भी बिल्कुल भी मत करिए। और देखिए, कहा जाता है ना कि जो भी फल आप जो भी कर्म करते हो उसका फल ज़रूर मिलता है। मान लीजिए कि आपको जो फल है, आपके साथ सब कुछ अच्छा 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 हो गया, लेकिन उसका जब पड़ता है ना, उसकी जब मार पड़ती है तो किसी का भी नहीं चलता है। तो आप ऐसा नहीं है कि आप कुछ गुनाह करके बच जाइएगा, छुप जाइएगा, उसकी मार आपको पड़नी ही पड़नी है और ये डेफिनेटली ऐसा होगा। किसी की हाय नहीं लेनी चाहिए। इस चीज़ का आप ज़रूर सोचिए कि आप कहाँ तक जा रहे हैं। आपकी, आप खुद में अपने अंदर झाँक के देखिए। जो सबसे बड़ा जो जस्टिस होता है ना, वो खुद का मन होता है। अगर आपका मन साफ है, अगर आप रियलिटी में एक अच्छे इंसान हो, तो आपको कोई भी कहीं पर भी नहीं हरा सकता। लेकिन अगर आप अपने मन से ही गिर गए हैं तो इसका कुछ नहीं हो सकता है। तो please stop this, just stop this.